प्रदेश के बहराईच हिंसा में बड़ा अपडेट सामने आया है प्रदेश एक बार फिर गोलियों से गूंज उठा जी हां जिले में हुई हिंसा के दो आरोपियों का इंकाउंटर हो गया है आरोपी नेपाल भागनी की फिराक में थे घटना वाले दिन से पुलिस इनके प पराक किया गया जिन आरोपियों का इंकाउंटर हुआ उनके नाम सरफराज और पुरिंकू और मुहम्मद तालीम और सब्लू है वहीं इनके साथ कुल पांच लोगों को गिरफतार किया गया है वहीं एस पी ने जवानकारी देते हुए इस इंकाउंटर को लेकर क्या कुछ कहां आप भी सुनिए उसके साथ पुलिस का मुट्खर हुआ है क्या है यह पुरांगा चीत हाना हर्दी के शेत्रांतरगत महराज गंज में जो 13-10 को बहुत दुखद और दुद्दान घटना हुई थी जिसमें क्यों वक्त को गोली मार के हत्या कर दी गई थी उसी के करम मे हमारी टीम ग्राउंड पर काम कर रहे हैं कि सभी अभ्यूक्तों की हमें तलाश थी तो आज पांच मुख्य अभ्यूक्त पुलिस के कबजे में आ गए हैं जिनके जिनमेंसे दो अभ्यूक्त जो हैं जिनका नाम है मोहमद तालीम उर्फ सब्लू और मोहमद सर्फराज में उप्यूक्त यूज हुई थी उसको लोड़ेड हालत में रखा गया था और एक और अवेद असला इंतिल्वारा वहां पे चिपाया गया था उनके द्वारा पुलिस पर फाइरेंग की गई आत्मरक्षा में की जवाबी फाइरेंग में इन दोनों को भी गोली लगी और बाकी तीन अन्य मुख्य अभ्यूक्त भी अब्दुलहमी और उनके पुत्र फाहीं तथा मुहमद अफजल पी इनकी भी गिरफतारी हुई है और इनसे की गई पूछताज के अधार पे जो अन्य अभ्यूक्तों की जानकारी हुई है उन पर भी मिरंतर हमारी टीम्स काम सब्सक्राइब कर रहे हैं जैसे मुख्यारूपी तो सभी पकड़ लिए गये हैं लेकिन यह चापरमारी क्या अभी जारी आपके रहीगी या जी बिल्कुल जारी रहेगी जैसे जैसे नए तथ्या आ रहे हैं जो भी कोई लोग इसमें समर्थक प्रोटसाहक के रूप में या इसको पुरा प्लान करने में इनको संद्रक्षन देने में संदिप तपाई जाते हैं सभी के खिलाफ ठोस कारवाई की जाएगी इस घटना में संदिप सभी अभ्यूगतों के खिलाफ रासुका के तेवं अन्य ठोस कारवाई जल्द ही अमल में लाएगी जी अभी अस्पताल पहुंच रहे हैं से मौके पर पहुंच के फिर आगे की सूश नहीं हैं में घायल आरोपियों का इलाज करने वाले सामुदाइक स्वासे केंद्र नानपारा के डॉक्टर ने कहा कि दोनों के पैर में गोली लगी है एक के दाएं और एक के बाएं पैर में बुलेट एक्जिट पॉइंग नहीं मिला है गोली अंदर फंसी हुई है ऐसे में उन्हें जलास्पतार रफर किया गया है सुनिए गट्षप क्या नाम था अरोपियों कहा गोली लगी दो वेक्ति आया थे हमारे हाँ जो लोग एक सरफराज करके नाम है और एक तालिव करके मौमत तालिव तो दोनों के एक के दाएं पैर में एक के बाएं पैर में क्या इस्तिती है सर इस्तिती दोनों की सही है और तोड़ा जो गोली है गोली अभी अंदर ही है क्योंकि एक्जिक पॉइंट उसमें नहीं दिखा है बाकी हमने डिश्टिक होस्पिटल बैराइच के लिए रेफर कर दिया है वहां एक्सरे और फर्दर मैनेजमेंट के लिए इस्तिती दोनों की नॉर्मल है दो पाहर में दो पाहर में दो पाहर बताया जा रहा है कि यह आरोपी बैराइच हिंसा में मारे गए राम गोपाल मिश्रा की हट्या में शामिल थे इन्होंने ही साथियों संग मिलकर राम गोपाल पर गोली चलाई थी गटना के वक्त के को संग्यान में लिया था फिलाल हाला सावाने है फिलाल के लिए इस खास रेपोर्ट में बस इतना ही देश-दुनिया के तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप देखते रहें सी न्यूज महारत हर कबर आपके साथ आपके हार